हाय नमस्कार स्टूडेंट, Aryabhatta academy में आप लोग का तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में mathematics class 11 trigonometry functions exercise 3.3 का क्वेश्चन नंबर 14 एंड 15 को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले इसमें यूज होने वाले हैं फार्मूला, उसको हम लोग रिवीजन करेंगे जो यूज होने वाले हैं। तो आइए साथ मिलकर हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले फार्मूले को रिवीजन कर लेते हैं। तो देखते हैं कौन कौन से फार्मूले हैं। पिछले वीडियो में मैंने इस फार्मूले का जिक्र किया था रिवीजन के तौर पर, फिर इस वीडियो में भी हम इसको रिवीजन करेंगे और नए कुछ फार्मूले हैं उसको भी देखेंगे। चलिए आते हैं, रीड करते हैं रिवीजन के तौर पर। फर्स्ट जो फार्मूला है cos x plus cos y equal to two cos x plus y by two into cos x minus y by two. Next जो फार्मूला है cos x minus y equal to minus two sin x plus y by two into sin x minus y by two. Next जो फार्मूला है sin x plus sin y equal to two sin x plus y by two into cos x minus y by two. Next जो फार्मूला है वो है sin x minus sin y equal to two cos x plus y by two into sin x minus y by two. Next जो फार्मूला हमारा है sin 2x का है, sin two x equal to two sine x into cos x. Next जो फार्मूला है इसी तरह जैसे sin 2x का है उसी तरह cos 2x का, cos two x equal to cos square x minus sine square x और cos two x equal to two cos square x minus one होता है। एक और फार्मूला होता है cos two x equal to one minus two sine square x. अब हम पहले फार्मूला से देख रहे हैं कि जो cos two x equal to two cos square x minus one है, तो यहाँ का जो वन है cos 2x की तरफ ले जाएंगे तो प्लस होगा, तब क्या होगा कि cos two x plus one equal to two cos square x होगा। यानी ऐसे कह सकते हैं कि two cos square x equal to cos two x plus one हो जाएगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि cos two x plus one equal to two cos square x. अब हम इसी फार्मूला के यूज करेंगे क्वेश्चन 14 में। तो आइए क्वेश्चन 14 को हम रीड करते हैं, सामने भी देखते रहिएगा आप लोग, बुक से भी मिलाते रहिएगा, ऊपर लिखा है। तो क्वेश्चन 14 को हम रीड करते हैं। कह रहे हैं question 14, sine two x plus Sine two x plus two sine four x plus sine six x equal to four cos square x into sine four x. फिर से मिलाते हैं, sine two x plus two sine four x plus sine six x equal to four cos square x into sine four x. तो आइए हम लोग सॉल्व करते हैं, एल एच एस लिखकर डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। क्या लिखकर? L H S. Question number fourteen, question number fourteen, L H S, L H S direct लिख रहे हैं, two sine sine two x plus two sine four x plus sine six x. ये हमारा एल एच एस है। क्या है? एल एच एस है। अब इसको हम सलूशन करेंगे तो साइन टू एक्स और साइन सिक्स एक्स को एक साथ मिलाकर करेंगे, तो हम लिखेंगे यहाँ पर sine two x plus sine six x plus two sine four x. अब हम इन दोनों को एक साथ मिलाकर एक फार्मूला का यूज करते हैं जो अभी रिवीजन किए हैं, sine x plus sine y. इसका क्या फार्मूला होता है साइन एक्स प्लस वाई का? तो साइन एक्स प्लस वाई का फार्मूला जो होता है two sine x plus y by two into cos x minus y by two, उसी का यूज करेंगे हम लोग। यानी यहाँ लिखेंगे टू साइन एक्स ये है वाई ये है, तो two x plus six y six x upon में टू इंटू कॉस लिखते हैं, दोनों को घटाते हैं एक्स माइनस वाई, तो ये एक्स है टोटल, ये वाई है, तो two x minus six x by two plus इसको लिखते हैं टू साइन फोर एक्स को टू साइन फोर एक्स। अब हम इसको सोल्यूशन करते हैं, टू साइन टू एक्स और सिक्स एक्स कितना होगा, एट एक्स होगा। एट एक्स में टू से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर एक्स इंटू, इसको भी इसी तरह माइनस करते हैं तो two x minus six x minus four x by two, four x by two तो कितना होगा, माइनस टू एक्स होगा। तो माइनस टू एक्स रहता है तो कॉस होता है प्लस में हो जाता है, यानी cos 2x हो जाएगा प्लस वन, सॉरी इसको टू साइन फोर एक्स। अब इन दोनों में हम देख रहे हैं कि कॉमन है, क्या क्या कॉमन है, तो two sine four x two sine four x common है, तो यहाँ पर लिखेंगे टू साइन फोर एक्स कॉमन के रूप में, तो क्या बचेगा, cos 2x plus one. अभी हम लोग एक फार्मूला रिवीजन किए हैं, cos two x plus one equal to क्या होगा, two two cos square x होगा। तो इसके बदले में हम क्या लिख सकते हैं, two sine four x into two cos square x लिख सकते हैं। अब ये टू टू या कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। कॉस स्क्वायर एक्स आई इसको साइन फोर एक्स लिख सकते हैं, साइन कितना, फोर एक्स। ये हमारा आ गया एल एच एस, और आर एच एस भी तो दिया हुआ है कितना, इतना ही, four cos square x into sine four x आ गया हमारा। हेंस लिख सकते हैं कि L H S equal to R H S, L H S equal to R H S, hence proof. क्या लिख सकते हैं, hence proof, hence proved, proved हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ बढ़ते हैं, तो इसको मिटा देते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर जो 15 है वो कह रहा है, क्या कह रहा है कि cot four x into bracket start हो रहा है sine five x plus sine three x bracket close equal to cot x into bracket में sine five x minus sine three x. फिर से रिवीजन करते हैं, cot four x into sine five x plus sine three x equal to cot x into sine five x minus sine three x. तो दोनों को आर एच एस और एल एच एस दोनों को इक्वल करना हमें, तो सबसे पहले हम एल एच एस को लिखते हैं, सॉल्व करते हैं, फिर आर एच एस को लिखकर सॉल्व करेंगे, दोनों का वैल्यू सेम आएगा। दोनों को हम सॉल्व करते हैं, तो यहाँ लिखेंगे L H S, L H S left hand side यानी बायां पक्ष। क्या है question, cot four x into sine five x plus sine three x equal to R H S में क्या है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। आर एच एस में है cot x into sine five x minus sine three x, ये हमारा है क्वेश्चन। एल एच एस यह है आर एच एस, यहाँ आर एच एस लिख देते हैं। अब हम एल एच एस को सॉल्व करते हैं, बाद में आर एच एस को भी सॉल्व करते हैं, दोनों इक्वल आएंगे। तो कॉट एक्स फोर एक्स है, तो कॉट एक्स इक्वल टू होता है कॉस एक्स अपान में साइन एक्स, उसके फॉर्मूले पर हम तोड़ देते हैं, तो ये हो जाएगा कॉस फोर एक्स अपान में sine four x into, इसका फॉर्मूला जो है अभी रिवीजन किए हैं sine x plus sine y का। क्या होता है, two sine x plus y by two into cos x minus y by two, उसी के फॉर्मूला पर लिखे जाएंगे। तो क्या लिखे जाएंगे, two sine five x plus three x by two into cos five x minus three x by two, यही फॉर्मूला है। अब क्या करेंगे कि आगे लिखेंगे cos four x by sine four x into two, इसको जब सोल्यूशन करेंगे फाइव एक्स और थ्री एक्स कितना होगा, एट एक्स, अब बाई टू डिवाइड कर देंगे तो फोर एक्स हो जाएगा। साइन फोर एक्स इंटू ये क्या होगा, फाइव एक्स में से थ्री एक्स माइनस होगा तो कितना बचेगा, टू एक्स, और डिवाइड करेंगे टू से तो एक्स बचेगा। कॉस एक्स, अब भाई sine four x sine four x cut जाएगा, क्या बच जाएगा, two cos four x I into cos x. ये हो गया हमारा एल एच एस। अब हम क्या करेंगे, आर एच एस को सॉल्व करेंगे। क्या करेंगे, आर एच एस को सॉल्व करते हैं। तो जैसे इसमें हम कॉस एक्स का फार्मूला कॉट एक्स का formula cos x by sine x लिखे हैं, उसी तरह इसमें भी कॉट एक्स का formula cos x by sine x लिखेंगे। क्या लिखेंगे, cos x by sine x into, ये माइनस वाला है, sine x minus sine y का क्या फॉर्मूला होता है, two cos x plus y by two into sine x minus y by two. तो अब ब्रैकेट में टू कॉस दोनों को ऐड करते हैं, क्या करते हैं, दोनों को ऐड करते हैं, कॉस फाइव एक्स और three x eight x by two into दोनों को माइनस करते हैं तो टू एक्स बाई टू। अब क्या करेंगे कि cos x by sine x into two, इसको डिवाइड करेंगे तो कॉस फोर एक्स होगा इंटू, ये यहाँ साइन रहेगा, sorry, sine two x by two, तो ये होगा साइन एक्स। अब ये साइन एक्स साइन एक्स कट जाएगा, अब क्या बच गया, two cos four x sine cos x को बाद में लिख देते हैं कॉस एक्स। अब हम देख रहे हैं कि एल एच एस और आर एच एस दोनों क्या आ रहे हैं, सेम आ रहे हैं। ये भी two cos four x into cos x है, एल एच एस भी हमारा two cos four x cos x है, यानी एल एच एस और आर एच एस दोनों क्या हो गए हैं, इक्वल हो गए हैं। हेंस प्रूफ, क्या लिखेंगे, हेंस प्रूफ।
ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इसे लाइक भी करिए, शेयर भी करिए और जो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं लोग वो सब्सक्राइब भी कर दें।